तो एक तरफ स्मॉक की वज़ा से दिल्ली ग्यास चेंबर में तब्दील हो गई है एर कॉलिटी इंडेक्स कंभीर स्तर पर बना हुआ है इस प्रदूशड की बड़ी वज़ा पराली जलाने को माना जा रहा है पराली जलाने को लेकर हर्याना और पंजाब समेट कई राजियों की सरकार ने कड़े नर्देश जारी किये है किसानों को पराली को लेकर जागरू करने की कोशिश भी की जा रही है लेकिन इस बीच किसानों की कुछ संगठन विरोध पर उतराए है पराली जलाने पर हो रही सक्ती का विरोध भी तेज होता जा रहा है बठिंडा से लेकर मुझफफर नगर तक किसान पराली जलाने पर लगी रोक के खिलाफ स्वरकों पर उतरा है प्रदर्शन किये जा रहे हैं पराली जला कर विरोध जताय जा रहा है पंजाब में पराली जलाने पर लगी बंदिश को लेकर किसान बागी रुख अपनाए हुए है तस्वीने पंजाब के बठिंडा की है यहाँ डिप्टी कमिशनर के दफ्तर के बाहर किसानों ने पराली जला कर अपना विरोध जताया किसान पर आली जलाने के आरोप में दर्ज हो रहे हैं मुकदमे का विरोध कर रहे हैं पंजाब ही नहीं, हर्याना से लेकर पश्मी उतरपरदेश तक किसान पर आली जलाने पर लगी रोक के खलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं किसान संगटनों के मताबिक सरकार खेतों से पराली को हटाने का कोई इंतजाम करे अगर सरकार को इंतजाम नहीं करती तो पराली जलाने पर जुर्माना किये जाने का विरोध और तेज होगा दरसल दिवाली के बाद से दिल्ले इस मौक की मार जहल रही है जानकार पूरे उत्तर भारत में परदूशन की बढ़ती आफ़त के लिए पराली को जिमेदान मान रहे हैं लेकिन किसान यूनियन आरुपों को नकार रहे हैं पराली जलाने को लेकर सुप्रीम कोट भी सक्त टिपनी कर चुका है चार नवंबर की सुनवाई में शुष अदालत ने दिल्ली और केंदर सरकार को परदूशन पर ततकाल खदम उठाने का निर्देश दिया है कोट ने कहा कि राज मशीनरी कोई कारवाई नहीं कर रही है केंदर और दिल्ली को ही कुछ करना होगा सुप्रीम कोट ने सरकार को पराली जलाने वालों के नाम देने का निर्देश दिया है एक तरफ किसानों का दावा है कि वो मजबूरी में पराली जला रहे है दूसरी तरफ सरकार सबसीडी देने का दावा कर रही है लेकिन इन सब के बीच दिल्ली की आबो हवा जहरीली होती जा रही है टीम न्यूज नेशन